कि अभी का सवागत है हमारे चैनल इंजिनियर्स कोच में आज का टॉपिक है कैमबर तो कैमबर एक क्रॉप स्लोप होता है जो कि प्रोवाइड किया जाता है ट्रेवल्स डिरेक्शन में रोड के इसमें मिडिल आफ दरोड सर्फेस उठा देते हैं जैसे कि आप महां लीजिए यह एक रोड है यहां पर गाड़ी आ रही है यहां पर आप खड़े हो ठीक आप इसको देखोगे ठीक है यह सामने से यह रोड इस डिरेक्शन में गाड़ी जा रही है तो आप सामने खड़े हो तो आप गाड़ी को ऐसे देखोगे जो यह आपको कलर में दिख रहा है डाइग्राम तो सामने से आप आप ऐसे देखोगे गारी को तो ऐसे देखने आपको यह पता चलेगा कि यह जो सरफिस है रोड गाँ जो की ऐसे कर बना हुआ है तो इसका मेल इसका मेल पर बस यह रखता है कि बरसाद का पानी तुरंथी बैके चला जाए रोड से दूर कि रोड की सरफिस खराबना हो और रोट के जो अंदर का फॉर्मेशन नग से उसमें पानी ना गुषित और रोड हराब नहों थो यही होता है कैमबर यह जो हिस्सा होता है कि जो स्लोड करते हैं और जो टॉप आफ दी रोड होता है जो मिदिल पोश्चन रहता है जैसे यह है रोड यह टॉप पोश्चन जो रहता उसको कहते हैं क्राउन तो में परफस यह केंबर प्रॉइड करने कही है कि बरसाद का पानी जल्दी से जल्दी सड़क से दूर हो जाए और सड़क खराब ना हो तो क्रॉप जो शेप आफ प्रॉप है वह तीन टैप के होते हैं पहला है पराबोलिक दूसरा होता है स्ट्रेट लाइन केमबर और तीसरा होता है कंबाइंड केमबर पराबोलिक केमबर जैसे पराबोलिक शेप का होगा स्ट्रेट केमबर ऐसा होगा यह स्ट्रेट केमबर हम लोग प्रॉइड करते हैं सीसी रोड पर और जो combined है, combined कुछ ऐसा होता है, उसमें straight भी रहेगा, बीच में ऐसे parabolic रहेगा, और ये ऐसे फिर straight रहेगा, तो ये आपका हो गया combined, ये हो गया straight line camber, ये parabolic camber, तो ये top portion इसका crown है, तो ये direction इसकी x ले ले लेते हैं, इसकी y ले ले लेते हैं, तो ये provide camber provide करने का एक formula है, y is equal to x square upon a, यहां पर जो a है आपका, वो होता है, n, w upon 2, यहां पर n है आपका cross slope, जो कि जैसे लिखते हैं, 1 in n, तो ये n ये है, और यहां पर जो w है, वो width है, ये आपका width हो गया, तो इस formula को इसमें put करेंगे, ये आपका हो जाएगा, 2 x square upon n, w, तो ये था camber, आपको ये lecture पसंद आ, तो हमारे चैनल इंजीनियर्स कोच को subscribe करिए, और comment करिए, thank you.